Hello friends, online Navya academy में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के, जैसे कि मैंने पहले बताया था कि उत्तराखंड की सीरीज़ में मेलों की जो सीरीज़ चल रही है उसमें हम चंपावत डिस्ट्रिक्ट के बारे में आज हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए क्योंकि आपको ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। मैं सारे वीडियोज़ एक साथ लेके आ सकता था लेकिन लंबी वीडियो हो जाती जिसको ले जिस जैसे मैंने आपको देखा हुआ है कि बच्चे इसको पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, तो इसलिए मैंने डिस्ट्रिक्ट वाइज वीडियोज़ लेना लेकर आपके साथ आया हूँ यहाँ पर। ठीक है, तो वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आप UKSSSC की तैयारी करें, उत्तराखंड पीसीएस की तैयारी आप करें तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए क्योंकि काफ़ी चीज़ आपके पास यहाँ पे ऐसी मिलने वाली हैं जो आपको इंपॉर्टेंट रहेंगी। ठीक है, तो पहला आपके पास यहाँ पे है कालसन का मेला जो कि टनकपुर में लगता है। ठीक है, देवीधुरा बगवाल का जो मेला लगता है वो लगता है देवीधुरा में। बगवाल मेला या इसको पाषाण मेला के नाम से भी जाना जाता है। श्रावण पूर्णिमा को ये लगता है। तो ये पाषाण मेला जो लगता है पहले इस टाइम पे, तो पहले ये था कि दो गुटों में लोग बंट जाते थे, एक दूसरे पर पत्थर फेंकते थे, लेकिन अब यहाँ पर फूल और फल फेंके जाते हैं। ठीक है, तो इसको पाषाण मेला के नाम से भी जाना जाता है। देवीधुरा का मेला भी इसको कहा जाता है, जो कि काली कुमाऊँ में लगता है, यानी कि टनकपुर काली कुमाऊँ में लगता है। और देवीधुरा मेला के नाम से या बगवाल मेला या पाषाण मेला के नाम से इसको जाना जाता है। चमल चमदेवल मेला जो लगता है ये भी आपका लगता है काली कुमाऊँ में लगता है। खिलपति मेला लगता है काली कुमाऊँ में। ऋषेश्वर देव महादेव मेला लगता है काली कुमाऊँ में। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, बगवाल मेला, देवीधुरा मेला, पाषाण मेला का क्वेश्चन। ठीक है, अगला क्वेश्चन जैसे कि पूर्णागिरी मेला कब लगता है, तो कहाँ पर लगता है? पूर्णागिरी में लगता है और ये लगता है आपका नवरात्रि के टाइम पे। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। लड़ीधुरा मेला जो लगता है वो कहाँ पर लगता है, तो बराकोट में चंपा देवी के मंदिर में ये मेला लगता है। क्वेश्चन पूछा जा चुका है लड़ाको लड़ीधुरा मेला के बारे में। ठीक है, जो कि नवरात्रि के टाइम पे लगता है। मानेसर मेला जो लगता है ये मायावती आश्रम में लगता है। तो मानेसर का जो मेला लगता है कहाँ पर लगता है? मानेसर में लगता है। तो मानेसर में दोस्तों यहाँ पे आपके पास इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये चीज़ यहाँ पे ये है कि ये पशुओं के लिए होता है। ठीक है, पशुओं के लिए लगता मेला है। एक मेला तो देखिए यहाँ पे आपके पास हो सकती है पशुओं के लिए कौन सा मेला लगता है, तो मानेसर मेला चंपावत में लगता है। और एक मेला लगता है सोमनाथ के मेला जो कि पशुओं के क्रय विक्रय से संबंधित है, जो कि अल्मोड़ा में लगता है। तो ध्यान आपको देना है कि आपके पास क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया है। गोरा अरावली मेला जो लगता है वो चंपावत में लगता है। ठीक है, जो कि आपके जो गोरा अरावली जो मन जो मेला है ये राजी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। तो आपके पास ध्यान रखिए, इसके बाद उसके पास आपके पास आ सकता है कि गोरा अरावली मेला कौन सी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है, तो राजी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। यानी कि जनजाति के क्वेश्चन में आपके पास आ सकता है कि राजी जनजाति का कोई प्रमुख मेला बताइए, तो गोरा अरावली मेला जो कि चंपावत में लगता है। ठीक है, कार्य अभिमेला जो लगता है वो आपका लगता है चंपावत में। अखिल तारिणी उत्सव चंपावत में। व्यानधुरा उत्सव जो लगता है ये आपका चंपावत में लगता है। चौपख्या उत्सव जो लगता है ये भी आपका चंपावत में होता है। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट आपके पास ये क्वेश्चंस हैं।
फटकशिला जो उत्सव लगता है वो चंपावत में ही लगता है। घटकू उत्सव क्वेश्चन पूछा गया है, घटकू उत्सव, घटकू मेला जो लगता है वो चंपावत में लगता है। रिखेश्वर उत्सव जो लगता है वो चंपावत में मनाया जाता है। कैलफाल उत्सव जो होता है वो भी चंपावत में, और देवीधार उत्सव जो होता है वो चंपावत में मनाया जाता है। तो दोस्तों ये था आपके पास इंपॉर्टेंट वीडियो चंपावत से रिलेटेड, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को अंत तक ज़रूर आपने देखा होगा, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। मिलता हूँ जल्दी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।